हेलो दोस्तों तो आप सब कैसे हैं? मैं प्रेम। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में ड्रॉ डाउन कैसे enable करना है। शुरू से लेकर एडवांस तक एक्सेल सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल फोकस इन Guide को। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। ड्रॉ डाउन enable करने के लिए पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि यहाँ पर कोई भी ड्रॉ डाउन नहीं दिख रहा है। अगर ड्रॉ डाउन enable करना चाहते तो सबसे पहले आपको फाइल टैब को ओपन करेंगे, उसके बाद आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहा होगा। सबसे लास्ट में आपको ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक्सेल ऑप्शन करके विंडो ओपन हो जाएगा। नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे कि कस्टम करके एक ऑप्शन आ रहा है। आप उसे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऑप्शन देख रहे होंगे, तो आप राइट साइड देखेंगे तो आपको कस्टम the ribbon करके ऑप्शन दिख रहा होगा। इसके ड्रॉप डाउन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और मेन टैब को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको Draw Tabe का ऑप्शन दिख रहा होगा। फिलहाल यहाँ पर कोई चेक मार्क नहीं लगा है, तो आप चेक मार्क लगा लेंगे और ओके कर देंगे, जिससे आपका ड्रॉ डाउन enable हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह ड्रॉ डाउन का ऑप्शन आ गया है। आप इसे कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। है।